नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राम, आप देख रहे हैं Technical With Ram. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि YouTube videos पर End Screen Kaise Lagaye। दोस्तों बने रहना वीडियो के एंड। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले दोस्तों अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले आपको दोस्तों क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। आप में कोई सा भी ब्राउज़र होगा उसे आप ओपन कर लीजिएगा। तो सर्च बार में क्लिक करना है और आपको यहाँ पर सर्च करना है यूट्यूब डॉट कॉम। जैसे आप यूट्यूब डॉट कॉम सर्च करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पर थ्री डॉट जो है, थ्री डॉट के निशान पे क्लिक करना है, आपको डेस्कटॉप साइट पर क्लिक कर देना है। डेस्कटॉप साइट पर जैसे क्लिक करेंगे आपका जो है ये पूरा डेस्कटॉप मोड में ऑन हो जाएगा, जिसे आप बोलते हैं कंप्यूटर। जिस तरह कंप्यूटर में होता है या पीसी लैपटॉप में होता है उस तरह आपको यहाँ पर खुल के आ जाएगा। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो लोगो दिखाई दे रहा है इस लोगो पे क्लिक करना है, आपके चैनल लोगो पर। लोगो पर क्लिक करने के बाद your channel के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। Your channel के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका चैनल जो है चैनल आर्ट भी दिखाई देगा और चैनल लोगो भी आपके वीडियोज़ यहाँ पर फोर वीडियोज़ दिखाई देता होगा। फिर यहाँ कस्टमाइज चैनल का ऑप्शन जो है इस पर क्लिक कर देना है। कस्टमाइज पर क्लिक करने के बाद आप ये जो है क्रिएटर स्टूडियो ये डेस्कटॉप मोड में ऑन हो जाएगा। तो इसे ऑन होने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो है वीडियोस का जो ऑप्शन है ना, यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे आपको क्लिक करना है कंटेंट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा यहाँ पर वेट करना होगा। तो चलिए दोस्तों वेट कर लेते हैं। अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियोस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको कोई सा भी वीडियो में, जिस वीडियो में आपको End Screen लगाना है उस वीडियो को आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे मैं एक नंबर का जो वीडियो है इस पर क्लिक कर, यहाँ पर जो दोस्तों आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर जो देख सकते हैं End Screen का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारा यहाँ पर लोगो सेट करने का ऑप्शन दिखाई देता होगा। आप यहाँ पर चाहे चैनल लोगो और वीडियोस भी सेट कर सकते हैं और आप चाहें तो दोनों वीडियो भी सेट कर सकते हैं। चाहे तो वीडियो, दो वीडियो और एक लोगो भी सेट करना, जिसे आप सेट करना चाहेंगे उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ मैं इन पर फ़ोन बेस्ट पर क्लिक करूँगा और एक वीडियो एक सब्सक्राइबर का जो ऑप्शन है दो नंबर में उसको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ ब्लैक वाला जो अंडरलाइन दिखाई दे रहा है इसको आपको एंड में लेके चले जाना है, जिस जगह से आपको चलाना है। तो End Screen में पहुंचाने के बाद यहाँ पर जो है एलिमेंट्स का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर वीडियोस का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। वीडियोस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो है चूज सपोर्ट्स वीडियो, इस पर क्लिक कर देना है। सिंपली इस पर क्लिक करने के बाद आपको कौन सा वीडियो End Screen में लगाना है, अगर आप कोई भी वीडियो End Screen में लगाना चाहते हैं यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं कोई सा भी वीडियो सिलेक्ट करके दिखा देता हूँ। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर ये वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये वीडियो सेलेक्ट हो चुका है। आप इसे इधर उधर भी कर सकते हैं। आप अगर यहाँ लगाना चाहते हैं तो यहाँ भी लगा सकते हैं, इस ओर भी लगाना चाहते हैं तो इस ओर भी। तो चलिए मैं यहाँ लगा देता हूँ।
तो यहाँ लगाने के बाद सॉरी दोस्तों, आपको यहाँ लगा देना है। इस जगह लगाने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर जो है सेव का ऑप्शन, यहाँ चैनल आर्ट चैनल लोगो जो है, चैनल लोगो भी ऐड हो चुका है। तो आपको सिंपली यहाँ क्या करना है, सेव कर देना है। सेव करने के बाद दोस्तों, सेव हो जाने के बाद दोस्तों आपको पूरा बैक आना है। पूरा बैक आने के बाद आपका वीडियो दोस्तों End Screen में सेव हो जाएगा। I hope दोस्तों आप लोगों को वीडियो बहुत ही फ़ायदेमंद हुआ होगा। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।